Hello everyone, welcome to our channel MCB MCB. Friends, आज हम एक ट्रेडिशनल पैटर्न का quick and easy saree kuchu design बनाएंगे। साड़ी यहाँ पे ग्रीन एंड purpule color है। सो हमने यहाँ पे इन दोनों कलर का Silkthread को यूज़ किया है। ग्रीन कलर का हमने 80 स्ट्रैंड्स ऑफ Silkthread लिया है और purpule color का 85 स्ट्रैंड्स ऑफ Silkthread लिया है। उसके बाद 6 strands of zari thread लिया है। फ्रेंड्स, इन साड़ी पल्लू के थ्रेड्स में हम आज एक नया डिज़ाइन बनाएंगे। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन ट्रेडिशनल है, न्यू है। I hope आपको ये डिज़ाइन ज़रूर पसंद आएगा। अब आप इन सभी Saree Kuchu Materials को, ऑल्सो ये जो कुचू नीडल्स हैं, Saree Kuchu नीडल्स, इन सभी को भी आप Kavitha Enterprises से मंगवा सकते हैं। उस शॉप का ADRESS, वेबसाइट का लिंक, ऑल्सो Whatsapp नंबर भी मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दिया है। फ्रेंड्स, आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करते हुए ऑल पे क्लिक कीजिएगा। इससे नए लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें हाथों को हल्का सा गीला कर लेना है और इन थ्रेड्स के ऊपर थोड़ा-थोड़ा सा पानी लगाना है। इससे ये जो थ्रेड्स हैं नीट और स्ट्रेट बन जाएंगे। नेक्स्ट हमें इस कोम की मदद से इन थ्रेड्स को नीट कर लेना है और 2 मिनट इन्हें ड्राई होने के लिए छोड़ देना है। फ्रेंड्स, अब ये सभी थ्रेड्स नीट एंड ड्राई हो चुके हैं। नेक्स्ट हमें टेप और मार्कर लेना है। मार्किंग का मेथड थोड़ा सा डिफरेंट है। सबसे पहले हमें पल्लू पे हाफ इंच के डिस्टेंस पे मार्क करना है। उसके बाद एक बार और हाफ इंच के डिस्टेंस पे मार्क करना है। नेक्स्ट हमें 1 इंच के डिस्टेंस पे मार्क करना है। पहले हाफ इंच, उसके बाद हाफ इंच, फिर से 1 इंच, इस तरीके से मार्क करना है। नेक्स्ट हमें हाफ इंच के डिस्टेंस पे मार्क करते हुए एक और बार नेक्स्ट हमें हाफ इंच के डिस्टेंस पे मार्क करना है। उसके बाद 1 इंच के डिस्टेंस पे मार्क करना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें 2 बार हाफ इंच और एक बार 1 इंच के डिस्टेंस पे पूरे पल्लू पे मार्क करना है। नेक्स्ट हमें कोई भी एक थिक नीडल या फिर आप यहाँ पे क्रोशा यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे Saree Kuchu नीडल लिया है। ये जो हाफ इंच के डिस्टेंस पे जो हमने मार्क किया हुआ है, यहाँ से नीडल को पास करते हुए इस हाफ इंच के डिस्टेंस पे जितने थ्रेड्स हैं उतने ही थ्रेड्स लेते हुए हल्का सा ट्विस्ट करके पल्लू के नज़दीक ऊपर की ओर एक नॉट बनाना है। अच्छे से टाइट नॉट बनाना है। उसके बाद इस थ्रेड को साइड करते हुए फिर से हमें नीडल लेना है। ये जो हाफ इंच की डिस्टेंस पे जितने थ्रेड्स हैं उतने ही थ्रेड्स को लेते हुए बाकी के थ्रेड साइड कर देंगे। नेक्स्ट हमें इन सभी थ्रेड्स को हल्का सा ट्विस्ट करते हुए पल्लू के नज़दीक ऊपर की ओर एक टाइट नॉट बनाना है। नीटली एक नॉट बनाएंगे।
उसके बाद इस थ्रेड को और इस पहले वाले थ्रेड को, इन दोनों थ्रेड्स को हमें लेना है। इन दोनों थ्रेड्स को मिलाते हुए हल्का सा ट्विस्ट करके लगभग हाफ इंच ऊपर की ओर, ये जो नॉट है यहाँ से हमें हाफ इंच के डिस्टेंस पे इन दोनों थ्रेड्स को मिलाते हुए एक टाइट नॉट बनाना है। ये इस तरीके से आएगा वी शेप में। नेक्स्ट हमें इसे साइड करते हुए थोड़े से थ्रेड्स लेने हैं। ये जो वन इंच के डिस्टेंस पे हमने जो मार्क किया हुआ है उतने जितने थ्रेड्स हैं उतने ही थ्रेड्स हमें लेते हुए बाकी के थ्रेड्स साइड कर देंगे। इन सभी थ्रेड्स को नीट करते हुए हल्का सा ट्विस्ट करके पल्लू के नज़दीक एक टाइट नॉट बनाना है। फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे साड़ी का ये जो पल्लू है ये बिल्कुल भी फोल्ड नहीं होना है। इस तरीके से हमें नीटली एक नॉट बनाना है। और अब नेक्स्ट हमें इसे साइड करते हुए फिर से थोड़े से थ्रेड्स नीट कर लेने हैं। हाफ इंच के डिस्टेंस पे जो मार्क किया हुआ है उसमें जितने थ्रेड्स हैं उतने ही थ्रेड्स लेने हैं। हल्का सा ट्विस्ट करके पल्लू के नज़दीक एक नॉट बनाना है। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन का मेथड बहुत ही सिंपल एंड इजी है। लगभग वन एंड हाफ आवर्स के अंदर अंदर आप इस डिज़ाइन को इजीली बना सकते हैं। ये डिज़ाइन ट्रेडिशनल है बट ये डिज़ाइन आज भी ट्रेंडिंग है। इसी में थोड़ा सा ट्विस्ट देते हुए एक नया डिज़ाइन बनाया है। अब नेक्स्ट हमें हाफ इंच के डिस्टेंस पे जितने थ्रेड्स हैं उतने ही लेते हुए पल्लू के नज़दीक एक नॉट बनाना है। उसके बाद इस थ्रेड को और इस पहले वाले थ्रेड को, इन दोनों थ्रेड्स को मिलाते हुए हल्का सा ट्विस्ट करके लगभग हाफ इंच के डिस्टेंस पे इन दोनों थ्रेड्स को मिला के एक नॉट बनाना है। नीटली एक टाइट नॉट बनाएंगे। ये इस तरीके से वी शेप में आएगा। नेक्स्ट हमें इसे साइड करते हुए फिर से थोड़े से थ्रेड्स नीट कर लेने हैं। उसके बाद ये जो वन इंच के डिस्टेंस पे जो हमने मार्क किया हुआ है उसमें जितने थ्रेड्स है उतने ही थ्रेड्स लेके इन्हें हल्का सा ट्विस्ट करके पल्लू के नज़दीक एक नॉट बनाना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें पल्लू के नज़दीक ज़्यादा गैप नहीं छोड़ना है। इस तरीके से नीट और टाइट नॉट बनाना है। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं यहाँ पे हमने हाफ इंच के डिस्टेंस पे जो जो दो थ्रेड्स बनाए हैं उनको एक करके हुए एक नॉट बनाया है। वन इंच के डिस्टेंस पे जितने थ्रेड्स हैं उनको मिला के एक नॉट बनाया है। इसी तरीके से हमें पहले पूरे पल्लू पे नॉट्स बनाना है। फ्रेंड्स, ये जो हाफ इंच की दो नॉट्स हमने बनाए हुए इनमें आप एक एक बीड भी यूज़ कर सकते हैं। ऑल्सो ये विदाउट बीड्स डिज़ाइन भी बना सकते हैं। नेक्स्ट हमें ग्रीन कलर का 80 स्ट्रैंड्स ऑफ Silkthread लेना है। ये जो वन इंच के डिस्टेंस पे जो हमने नॉट बनाया हुआ है इस नॉट के सेंटर में बैक साइड से नीडल को हम पास कर लेंगे।
इस Silkthread को नीट करते हुए दोनों साइड से इन Silkthread को हमें नीट करते हुए नेक्स्ट हमें zari thread लेना है। इस zari thread को इन Silkthread के बैक साइड से पास करना है। उसके बाद zari thread के इस नॉट में से नीडल को पास करते हुए एक और नॉट बनाना है। उसके बाद एक टर्न लेना है। इन Silkthread और zari thread को नीट करते हुए एक और टर्न लेना है। दो टर्न्स लेने के बाद थर्ड वाला टर्न लेके साइड में नॉट लगाना है। इस तरीके से थर्ड राउंड में हमें अच्छे से टाइट नॉट बनाते हुए zari thread ये जो है सिर्फ इस zari thread में से नीडल को पास कर लेना है। एक्स्ट्रा इस zari thread को हम कट कर लेंगे। नेक्स्ट हमें इन दोनों Silkthread को नीट करते हुए यहाँ पे हमें बेबी टैजल बनाना है। फ्रेंड्स, ये एक बेबी टैजल रेडी हो गया है। नेक्स्ट हमें purpule color का 85 strands ऑफ Silkthread लेना है। पल्लू यहाँ पे purpule color है, सो हमें इस टैजल को नीचे की ओर, बॉडी ग्रीन कलर है, ग्रीन कलर का टैजल ऊपर की ओर बनाना है। ये जो purpule color का टैजल है, इन दोनों टैजल्स में से सेंटर में से नीडल को पास कर लेंगे। उसके बाद दोनों साइड से और इस पल्लू के थ्रेड्स को नीट करते हुए यहाँ पे हमें 6 strands of zari thread लेना है। इस zari thread को इन Silkthread के बैक साइड से पास करते हुए zari thread के इस नॉट में से भी एक बार फिर से नीडल को पास कर लेना है। और इस zari thread के हमें टोटल 4 राउंड्स बनाने हैं। फ्रेंड्स, इसी तरह का मैंने quick and easy latest traditional saree kuchu design बनाया हुआ है। वो वीडियो मेरे चैनल पे अवेलेबल है, उसका लिंक वीडियो के एंड में दे दिया है। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं हमने फोर्थ राउंड बना के साइड में नॉट लगा लिया है। और अब नेक्स्ट हमें zari thread के साइड में से नीडल को पास करते हुए एक्स्ट्रा इस zari thread को कट कर लेना है। उसके बाद इन Silkthread को भी नीट करते हुए एक्स्ट्रा इन Silkthread को हम ट्रिम कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं हमने यहाँ पे 2 टैसल्स बना लिए हैं। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे साड़ी का जो कलर है वो पल्लू के ऊपर की ओर एक बेबी टैजल बनाया है और जो पल्लू का कलर है उसे नीचे की ओर एक टैजल बनाया है। हमने यहाँ पे zari thread के 3 राउंड्स ग्रीन कलर के बनाए हैं। उसके बाद purpule color के हमें zari thread 4 रोल्स बनाने हैं। इसी तरीके से हमें टसल्स बनाने हैं। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं हमने पूरे पल्लू पे टसल्स बनाते हुए वर्क को कंप्लीट कर लिया है। बहुत ही quick and easy beautiful saree kuchu design है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट करने के साथ साथ चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करते हुए ऑल पे क्लिक कीजिएगा। Thanks for watching. See you soon. Bye bye.